जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करेंगे bull call spread के बारे में। ये क्या होता है और कैसे option trading में इसका यूज किया जाता है, ये सारी डिटेल्स भी जानेंगे। बट उससे पहले हमें ये समझना होगा कि कॉल ऑप्शन क्या होता है। कॉल ऑप्शन एक तरीके का फाइनेंशियल कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें एक इन्वेस्टर को स्टॉक या फिर इक्विटी को परचेस करने का राइट्स मिलता है, वो भी एक फिक्स टाइम के लिए। इसका मेन ऑब्जेक्टिव होता है शेयर मार्केट में प्रॉफिट कमाना। अब आते हैं bull call spread पर। bull call spread एक option trading strategy है जिसमें एक इन्वेस्टर को दो कॉल ऑप्शन को परचेस और सेल करने का राइट्स मिलता है। दोनों ही कॉल ऑप्शन के स्ट्राइक प्राइस अलग-अलग होते हैं, जिसमें एक हायर स्ट्राइक प्राइस वाली और एक लोअर स्ट्राइक प्राइस वाली कॉल ऑप्शन को खरीदा और बेचा जाता है। इस स्ट्रेटजी को तब यूज किया जाता है जब एक्सपेक्टेड हो कि मार्केट ऊपर जाएगा। इस स्ट्रेटजी में इन्वेस्टर सबसे पहले एक लोअर स्ट्राइक प्राइस वाली कॉल ऑप्शन बाई करता है और उसके बाद एक हायर स्ट्राइक प्राइस वाली कॉल ऑप्शन को सेल करता है, जिससे सेल किए हुए ऑप्शन की वैल्यू से बाई किए हुए ऑप्शन की वैल्यू सेट ऑफ हो जाती है और हमें इससे प्रीमियम का बेनिफिट भी मिलता है, क्योंकि हायर स्ट्राइक प्राइस वाली कॉल ऑप्शन की प्रीमियम लोअर स्ट्राइक प्राइस वाली कॉल ऑप्शन की प्रीमियम में डिफरेंस होता है। bull call spread का यूज शेयर प्राइस के ऊपर के मूवमेंट के लिए किया जाता है। जब शेयर प्राइस बढ़ता है तो हायर स्ट्राइक प्राइस वाली कॉल ऑप्शन की वैल्यू भी बढ़ती है और लोअर स्ट्राइक प्राइस वाली कॉल ऑप्शन की वैल्यू भी इंक्रीज होती है, बट उसकी value increase higher strike price वाली कॉल ऑप्शन से कम होती है। इस तरीके से bull call spread में इन्वेस्टर को प्रॉफिट मिलता है। अगर शेयर प्राइस डाउन चला जाता है तो bull call spread के लिए रिस्क भी बढ़ जाता है, क्योंकि हायर स्ट्राइक प्राइस वाली कॉल ऑप्शन की वैल्यू घटने लगती है और लोअर स्ट्राइक प्राइस वाली कॉल ऑप्शन की वैल्यू भी घटने लगती है, लेकिन उसकी वैल्यू हायर स्ट्राइक प्राइस वाले कॉल ऑप्शन से ज़्यादा घटती है। इसलिए इन्वेस्टर को bull call spread के रिस्क और रिवार्ड को अच्छे से समझना चाहिए और ये स्ट्रेटजी इस्तेमाल करने से पहले उन्हें अपने रिस्क के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। ये पूरे प्रोसेस को और भी ज़्यादा अच्छे से समझने के लिए हम लोग चलते हैं सिस्टम पर और वहां पर भी देख लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर धन का ऑप्शन ट्रेडर प्लेटफॉर्म को यहाँ लॉगिन किया हुआ है। यहाँ पर हमें प्री बिल्ड स्ट्रेटजी में चले जाना है। यहाँ पर आपको बनी बनाई स्ट्रेटजी मिल जाती है options की। तो यहाँ पर पहले से ही बुलिश के अंडर में bull call spread की जो स्ट्रेटजी है वो सिलेक्टेड है और यहाँ पर जितने भी कॉल्स आपको यहाँ सजेस्ट किए जा रहे हैं उसकी लिस्ट आप यहाँ से देख सकते हैं। अब यहाँ पर हम कोई भी एक कॉल को यहाँ पर ले लेते हैं और उसके बेसिस पर समझ लेते हैं ये पूरा का पूरा प्रोसेस। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि निफ्टी 6 अप्रैल की एक्सपायरी है, 17,550 की कॉल, इसे हमें यहाँ पर बाई करना है और वहीं पर निफ्टी 6 अप्रैल की एक्सपायरी की 17,600 की कॉल को हमें सेल करना है। दोनों ही पोजीशन हमें एक साथ लेना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैक्सिमम जो लॉस है आपको लगभग नौ सौ पचास रुपये के अराउंड होना है इस कॉल में और मैक्सिमम जो प्रॉफिट है इस कॉल में आपको वो होगा पंद्रह सौ सैंतालीस रुपये, पंद्रह सौ पचास रुपये के अराउंड। अब यहाँ पर ब्रेक इवन पॉइंट भी दिया हुआ है, ये भी आप देख सकते हैं, जो कि है लगभग सत्रह हजार पाँच सौ सत्तर के अराउंड। और अगर आप निफ्टी के स्पॉट प्राइस को देखेंगे तो वो चल रहा है अभी सत्रह हज़ार पाँच सौ पैंतीस के अराउंड। तो ब्रेक इवन पॉइंट क्या है वो आप पहले समझ लीजिए। वो पॉइंट जिसके ऊपर आपको प्रॉफिट होता है और उस पॉइंट के नीचे अगर आपका स्पॉट प्राइस होता है तो आपको नुकसान होता है। तो इसे हम लोग पे ऑफ चार्ट में भी देख लेते हैं। पे ऑफ चार्ट में आप देख सकते हैं कि यह है निफ्टी की ब्रेक इवन पॉइंट, जिसके ऊपर जितना दूर तक ये जाएगा आपको प्रॉफिट होते जाएगा। ऑलमोस्ट ये अठारह हज़ार पाँच सौ तक का लेवल दिया हुआ है, जहां पर आता है अगर निफ्टी तो आपको सोलह सौ रुपये तक का प्रॉफिट होगा, और वहीं पर अगर निफ्टी नीचे गिरती है तो उस कंडीशन में सोलह हज़ार पाँच सौ साठ तक, सोलह हज़ार पाँच सौ साठ पचास तक के लेवल तक अगर निफ्टी यहाँ से गिर जाती है तो आपको मैक्सिमम जो लॉस होगा यहाँ पर सिर्फ आठ सौ अस्सी रुपये का नुकसान होगा। सेम स्ट्रेटजी में अगर आपको और भी ज़्यादा प्रॉफिट या लॉस वाले कॉल चाहिए तो यहाँ पर आप नीचे में जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे आपको प्रॉफिट और भी ज़्यादा दिखेगा, बट आपका यहाँ पर रिस्क भी बढ़ते जाएगा। जैसे कि ये सेकंड नंबर वाले कॉल में आपको जो मैक्सिमम प्रॉफिट होगा वो पैंतीस सौ चालीस रुपये का और जो मैक्सिमम लॉस होगा वो होगा चौदह सौ साठ रुपये का। वैसे ही इसके नीचे में जो कॉल है उसमें आपको पाँच हज़ार सात सौ अस्सी रुपये के अराउंड का प्रॉफिट होना है मैक्सिमम, और मैक्सिमम जो लॉस होना है वो होना है सत्रह सौ बाईस रुपये के अराउंड। तो आप अपने रिस्क को देखते हुए और अपने ट्रेडिंग स्टाइल को देखते हुए यहाँ पर डिसीजन ले सकते हैं कि किस कॉल में आपको पोजीशन बनानी है। यहाँ पर बहुत सारे options दिए हुए हैं। धन पर ऑप्शन ट्रेडर के अंडर में ये सारे ही जो फैसिलिटीज़ है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है। साथ ही धन पर डीमेट अकाउंट खोलना टोटली फ्री है और एनुअल मेंटेनेंस चार्ज भी लाइफ टाइम के लिए फ्री है। तो अगर आप भी धन पर अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, उस लिंक के थ्रू अपना डीमेट अकाउंट धन पर ओपन कर सकते हैं। तो ये था bull call spread और इसके इस्तेमाल के बारे में एक छोटा सा इंट्रोडक्शन। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको option trading में bull call spread का इस्तेमाल करने में मदद मिलेगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।